आपको आज मैं बताऊंगी कि वॉशिंग मशीन में कपड़े किस तरह से धुलना है और चावल को आपको इस तरह से क्यों हैंकी में उसको धुलना है। तो फ्रेंड वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी वीडियो आप सबको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए फ्रेंड हम वीडियो को शुरू करते हैं। आपको थोड़ा सा चावल लेना है और हैंकी लेनी है। हैंकी पर आपको पानी का छिड़काव कर देना है और फिर आपको इस तरह के रगड़ते हुए चावल को मतलब धुल लेना है। उसके बाद में इस तरह से एक कटोरी में डाल देना है। अब इसको यूज कैसे करना है, बहुत ही बेहतरीन यूज है फ्रेंड, और इससे बहुत ही अच्छी रेमेडी मैं बनाकर आप सबको दिखाऊंगी जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। फिर आपको क्या करना है, इसको ऐसे जार में लेना है और अच्छे से इस तरह से आपको पीस लेना है। देख सकते हैं फ्रेंड, अच्छे से मैंने ये पीस लिया, ये अच्छे से पीस जाता है, बिल्कुल भी दरदरा नहीं होता, एकदम बारीक महीन ये हो जाता है। उसके उसके बाद में मैंने यहाँ एलोवेरा जेल लिया है। अगर आपके पास फ्रेश हो तो वो आप यूज कीजिए, नहीं हो तो आप ये भी इसमें यूज कर सकती हैं। देख सकते हैं फ्रेंड, थोड़ा सा मैंने इसमें एलोवेरा जेल डाल दिया है। अब थोड़ा सा मैंने इसमें नारियल का तेल जो होता है उसको डाल दिया है। इसको डालने के बाद में फ्रेंड आपको हरी वाली जो कैप्सूल आती है उसको तोड़ना है और उसका जो इस तरह के पानी होते हैं उसमें इस तरह से आपको डाल देना। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी बनकर रेडी होने वाली है फ्रेंड। आपको इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड। अब यहाँ मैंने लिया है दो चम्मच नींबू का रस। नींबू का रस आपको ले लेना है और इस तरह से इसमें डाल देना है और इस सबको अच्छे से आपको इस तरह से मिला लेना है। यहाँ मैंने अब कोलगेट लिया है और उसको भी इसी में अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आपको इसमें मिक्स इतना करना है कि जब ये अच्छे से फूल कर निखर आए तभी आपको इसको छोड़ना। ये देख सकते हैं फ्रेंड, अब ये रेमेडी जो है वो एकदम से फूल गई है और एकदम से वाइट ये रेमेडी बनकर एक क्रीम की तरह तैयार हो चुकी है। इसको यूज किस लिए करना है, वो बहुत ही अच्छा काम करने वाला ये रेमेडी है। जब भी आपको लगे कि आपके फेस पर बहुत ज़्यादा डर हो गया है या आपके फेस पर मुहासे हो गए हैं, दाने हो गए, तो इस रेमेडी को आप रात में इस तरह से लगा लीजिए अपने फेस पर। यहाँ मैं आपको हाथों पर लगाकर दिखा रही हूँ। अपने फेस पर इस तरह से लगाने के बाद में आप इसको फिर अच्छे से धुल लीजिए। धुलने के बाद में आप देखेंगे कि आपके फेस पर बहुत ज़्यादा अच्छे से निखार आया है और जो इसमें दाने झाइयाँ होंगी वो आपके हफ्तों में गायब हो जाएंगी। आप इसको कंटिन्यू लगा लीजिए और आपके फेस पर बहुत ही अच्छा ग्लो आने लगेगा और जितने भी इसमें दाग धब्बे होंगे वो एकदम से हट जाएंगे। और आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं, आप इसे एक महीने के लिए यूज कर सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होती है। छोटी सी ट्रिक आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।
जो कि ड्रेस होते हैं या हस्बैंड के होते हैं, तो क्या होता है फ्रेंड कि जब भी उसमें हम।
कलर को धुलने की बारी आती है तो बहुत ज़्यादा वो गंदे होते हैं, उसको जल्दी से छूटते नहीं हैं। तो फ्रेंड अगर आपके पास वाइट कलर का कोई शर्ट हो या कोई भी कलर का शर्ट आपको हो, वो आप इजीली पंद्रह मिनट में कैसे धुल सकती है, मैं आप सबके लिए आपके साथ शेयर करने वाली बहुत ही अच्छा तरीका है फ्रेंड कि आप इसको कैसे ही आराम से धुल सकती हैं। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना फ्रेंड। अगर बहुत ज़्यादा गंदा हो तो एक काम कीजिएगा, इस पर पहले नमक का यूज कर लेना है। अगर बहुत ज़्यादा गंदा हो तो, अगर बहुत ज़्यादा गंदा ना हो तो आप बिना नमक कर इसको धुल, मतलब बिना नमक से ही इसको धुल सकती हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले अगर बहुत ज़्यादा गंदा हो तो आप इसमें थोड़ा सा नमक इस तरह से डाल देना है। डालने के बाद में क्या करना है फ्रेंड, इस पर थोड़ा सा पानी इस तरह से आपको दे
मतलब इस पर डाल देना। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से पानी लेना है और आपको इसमें डाल देना। अब कोई भी शैम्पू आप ले लीजिए और जहाँ आपको लगे यहाँ बहुत ज़्यादा गंदा है उस पर इस तरह से आपको शैम्पू लगा देना। कोई भी शैम्पू का यूज आप यहाँ कर सकते हैं, ये नहीं कि आप जो मैंने लिया वही शैम्पू का यूज करेंगे, आप कोई भी शैम्पू का इसमें यूज कर सकती हैं। यहाँ कलर धुलकर आप सबको दिखा रही हूँ।
सिर्फ
तो फ्रेंड इस तरह से करने के बाद थोड़ा सा पानी इस पर और भी आप लोग डाल दीजिएगा। डालने के बाद में इसको पंद्रह मिनट तक इस तरह से भिगो कर रखिएगा। रखने के बाद में ऐसे मतलब पानी में भिगोइएगा, जिससे आपको कलर ही भिगोना है तो आपको कलर ही भिगो दीजिए। अगर पूरा कपड़ा भिगोना है तो पूरा कपड़ा भिगो दीजिए। जिससे शैम्पू होता है, शैम्पू का यूज आप लोग इसमें बहुत ही अच्छे तरीका है, क्योंकि फ्रेंड इससे आपका जो कपड़े की शाइनिंग होती है वो बहुत ही अच्छी होगी और उससे आपके कपड़े जाने वाला नहीं है।
ये होगा ना कि कलर
ये देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से भिगोने के बाद में आप थोड़ी देर इसको इस तरह से रब कर देना। ये देख सकते हैं इस तरह से हाथों से आप इसको बहुत ज़्यादा आपको रब नहीं करना, ना ही इस पर ब्रश मारना है, आपको अपने हाथों से इस तरह से इस पर रब कर देना। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से आपको रब कर देना है। रब करने के बाद में आपको दिख रहा हो कितना ज़्यादा गंदा था और कितने अच्छे से ये साफ़ हो चुका है। मैंने बहुत इसको रगड़ा भी नहीं है, मतलब बहुत इसको साफ़ करने की कोशिश भी नहीं की है, लेकिन ये अच्छे से साफ़ हो चुका है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से आपको कलर की सफाई कर देनी है। बहुत ही अच्छा तरीका, अगर आपके घर में बच्चे हो या कोई भी हो तो इस तरह अगर आप साफ़ करेंगे तो आपका जो कलर होता है वो बहुत अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएगा बिना कोई मेहनत लगे। बहुत ही अच्छा और यूनिक टिप्स है फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर यूज कीजिएगा। अब मैं आपको इसको धुल कर दिखा रही हूँ कि कितने अच्छे से ये साफ़ हो चुका है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से आपको निचोड़ देना। निचोड़ने के बाद मैंने आपको धुल कर दिखाया है कि कितने अच्छे से ये साफ़ हो चुका है। वो बहुत अच्छे तरीके से मैंने इसको धुला भी नहीं, लेकिन देखिए कितने अच्छे से ये साफ़ हो चुका है। शैम्पू से इसके दाग जो होते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से कट जाते हैं और जो थोड़ा सा नमक का भी यूज किया था, नमक हमारे कपड़ों पर जितनी भी गंदगी होती है उसको अच्छे से साफ़ कर देती है। ये ट्रिक आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। चलिए फ्रेंड, अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। क्या होता है फ्रेंड, जब भी हम इस तरीके के जो कपड़े होते हैं हम लेके आते हैं मार्केट से, तो उसके जो कलर होते हैं वो जल्दी गिरने लगते हैं और बार बार गिरते हैं।
जबकि
ये बार बार ना गिरे उसके लिए आपको क्या करना होगा फ्रेंड, आपको नए कपड़े जब भी लाए तो ये ट्रिक आप लोग ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले आपको पानी लेना होगा। पानी यहाँ आपको ठंडा ही यूज करना है, बिल्कुल भी गर्म पानी आपको यहाँ नहीं यूज करना है। उसके बाद में इसमें आपको डालना है एक चम्मच मीठा सोडा और एक चम्मच नमक। इस दोनों चीज़ का आप इसको इसमें यूज कर लेना। उसके बाद में जो भी कपड़े आप लाई हैं उसको इस तरह से इसको भिगो कर रख देना है। अगर कॉटन का कपड़ा हो तो आप इसको रखिएगा दस मिनट तक, अगर कॉटन करना हो तो आधे घंटे का रखिएगा। ये अच्छे से मतलब भिगो कर रख देना है और रखने के बाद में इसको आप धुल लीजिए। इसमें कोई भी निरमा मत डालिएगा, ऐसे ही जो मैंने बताया उसी दोनों चीज़ से आपको इसको भिगो कर रखना है। रखने के बाद में आपको इसको निचोड़ कर डाल देना है। कोई भी कलर का हो, कोई कलर का फ़र्क नहीं, बस आपको ये ट्रिक फॉलो करना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको भिगो देना है।
भिगोने के बाद में आपको मैं दिखा रही हूँ इसका जो ये भी नया ही कपड़ा था, लेकिन इसका जो कलर होता है ये बिल्कुल भी पानी में नहीं आया है। ये देख सकते हैं फ्रेंड वीडियो में आप लोग इसी तरह से अगर आप करेंगे तो नए कपड़े जितने भी आपको रहेंगे इस तरह से करेंगे तो इसका जो कलर होता है कभी डाउन नहीं होंगे। कपड़े आप जैसे कि मतलब जैसे लेके आए वैसे ही रहेंगे। उसके कपड़े का कलर जो होता है कभी भी ख़राब नहीं होगा।
ये छोटी
इसी ट्रिक आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
वॉशिंग मशीन में तो हर कोई कपड़ा धुलता है इस समय, लेकिन उनको यूज कैसे करना, किस तरीके से सही तरीका क्या है उसको मैं बताने वाली हूँ। बहुत ही अच्छा तरीका है फ्रेंड, तो वीडियो को अच्छे से आप लोग वॉच कीजिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना, इसमें अच्छे से पानी इस तरह से भर लेना है। देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से पानी आपको भर लेना। उसके बाद में जो आप लोग निरमा का यूज करते हैं उसमें डाल दीजिएगा। डालने के बाद में इसको थोड़ा सा चलाकर हम अच्छे से इसको निरमा इसमें चला लेंगे, जो निरमा अच्छे से पानी में घुल जाइए। देख सकते हैं फिर इस तरह से आप अच्छे से कर लेना। उसके बाद में ही इस तरह के कपड़े आपको उसमें डाल देना। अब फ्रेंड आप इसमें वाइट कपड़ा हो तो आप उसको पहले धुल लीजिएगा। यहाँ मेरा वाइट कपड़ा नहीं था इसलिए मैंने इसको नहीं,
सारे रंगीन ही कपड़े थे इसीलिए मैंने ऐसे डाल दिया। अगर आपके पास वाइट कपड़ा हो तो पहले आप उसको धुल लीजिए, फिर उसके बाद में ही रंगीन कपड़ा डालिए। अगर आप रंगीन और वाइट कपड़ा एक ही में डालेंगे तो आपको इसमें एक ट्रिक कर देना जिससे इसका कलर बिल्कुल भी नहीं जाएगा, जो कलर है उसी कलर का रह जाएगा। तो सबसे पहले आपको इस तरह से डालने के बाद में इसमें आपको एक चम्मच डाल देना है मीठा सोडा। अगर आप इसमें एक चम्मच मीठा सोडा डाल देंगे तो किसी भी कपड़े का कलर बिल्कुल भी नहीं निकलेगा, कपड़ा जैसे का है वैसे ही रहेगा, बिल्कुल भी इधर उधर नहीं होगा। ये देख सकते हैं फिर मैंने इसको एक बार चला दिया। अब इसको इस तरह से आपको निचोड़ लेना। निचोड़ लेने के बाद में इसको अच्छे से हम ड्राई कर लेंगे। फ्रेंड अगर आप ड्राई नहीं करेंगे तो आपके कपड़े जो होते हैं उसमें दाग धब्बे लग जाएंगे इसके, क्योंकि हम अगर वॉशिंग मशीन में ही धुलते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा अगर हम हाथ नहीं लगाते हैं तो इसमें दाग धब्बे लग जाते हैं। अगर आप इसको पहले ड्राई कर लेंगे उसके बाद में धुलेंगे तो आपके कपड़े में कोई भी दाग धब्बे नहीं निकलेंगे, क्योंकि निरमा जो निरमा जो होता है वो कपड़े में जम जाता है जिससे उसको दाग लगने का डर रहता है। तो पहले आप इस तरह से इसको सारे कपड़े जो होते हैं उसको पहले इस तरह से ड्राई कर लीजिएगा, उतने उसके बाद में ही आप धुलिएगा तो आपके कपड़े बहुत ज़्यादा साफ़ और बिना दाग धब्बे के निकलेंगे। ये देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने सारे कपड़े इस तरह से निचोड़ने के बाद में सारे कपड़े को इस तरह से ड्राई कर लेंगे। थोड़ा सा समय लगता है लेकिन कुछ काम जब बन जाएगा तो समय लगने से क्या होता है फ्रेंड, काम तो बन रहा है ना हमारा। ये देख सकते हैं फ्रेंड सारे कपड़े अब ड्राई हो चुके हैं। अब इसको हम निकाल कर एक बाल्टी में रख लेंगे और जिस बाल्टी में रखने के बाद में अब ये देख सकते हैं फ्रेंड ये अच्छे से ड्राई हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, उसी वॉशिंग मशीन में अगर आप धुलती हो तो उसमें अच्छे से आपको पानी डाल मतलब भर लेना है। अगर आप बाहर धुलती हो तो आप अपने टब में पानी भर लीजिएगा, नहीं तो आप मेरी तरह वॉशिंग मशीन में धुलती हो तो आप वॉशिंग मशीन में इस तरह से पानी चला दीजिएगा जो अच्छे से भर जाए, तभी आपको सारे कपड़े इसमें डाल देना। ये देख सकते हैं फ्रेंड इस तरह से आपको कर लेना है।
जिससे आपका वॉशिंग मशीन भी नहीं ख़राब होगा और कपड़े आपके बहुत ज़्यादा अच्छे और चमकदार रहेंगे, इसकी चमक बिल्कुल भी नहीं जाएगी। ये देख सकते हैं फिर मैंने एक पानी इसको अच्छे से धुल लिया। यहाँ मैं दो पानी इसको धुलूँगी, एक पानी चलाकर आपको इस तरह से धुल लेना है, जिससे आपके कपड़े एकदम से जो भी थोड़ा बहुत गंदे होंगे वो निकल जाएंगे। तो थोड़ा बहुत इसमें निरमा रह गया है वो भी अच्छे से निकल जाएगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड, अब मैंने सारा पानी इस तरह से निकाल दिया है। निकाल लेने के बाद में फिर हम पानी मतलब चला देंगे और फिर से इसको भर कर वैसे ही फिर से इसको धुल लेंगे। बहुत ही अच्छा तरीका है, जब कभी आप कपड़ा धुले तो इसी तरह से धुलेंगे तो आपकी वॉशिंग मशीन भी नहीं ख़राब होंगे और आपके कपड़े भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से आपको कर लेना है। उसके बाद में कुछ दो मिनट तक आपको इस तरह से इसको पानी भरने देना है और उसको चलाकर ऐसे ही रखना है। अब एक एक कपड़ा हम क्या करेंगे फ्रेंड, निकाल कर और फिर इसको हम ड्राई कर लेंगे। ड्राई करने के बाद में इसको हम डाल देंगे सूखने के लिए। ये देख सकते हैं फ्रेंड, पानी कितना साफ़ हो गया। अब ये अच्छे से धुल चुका है। ये बहुत ही अच्छा तरीका है फ्रेंड अपनी वॉशिंग मशीन को अच्छा रखने के लिए और अपने कपड़े को भी बहुत ही चमकदार और अच्छा रखने के लिए। एक एक कपड़ा इस तरह से आपको निकालना है और इसमें डाल देना। थोड़ा सा आपको पानी में अच्छे से धुल लेना है, उसके बाद में ही कपड़ा डालेंगे तो इसके जो निरमा होता है एकदम से निकल जाएगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड, सारे कपड़े डालने के बाद में आपको बंद कर देना है और फिर इसको अच्छे से ड्राई कर लेना है। इस पानी को चाहे तो आप यूज़ कीजिए, वरना इसको ऐसे ही फेंक दीजिए। ये देख सकते हैं फ्रेंड, सारे ड्राई हो चुके हैं। अब इसको एक एक कर हम डाल देंगे। ये ट्रिक आप सबको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। अपनी वॉशिंग मशीन को पोंछ कर रखिएगा क्योंकि ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि अगर आप इसको पोंछेंगे नहीं तो आपको ये ख़राब ख़राब लगेंगे, जिससे आपके वॉशिंग मशीन दिखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। ये मैंने फिर कपड़ा धुल लिया और उसको ऐसे ही डाल दिया है। बहुत ही अच्छी तरह से इसकी सफाई हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।